Hi everyone, welcome back to my YouTube channel. आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। I hope कि आप सभी लोग अच्छे होंगे। चलिए आज का वीडियो हम शुरू करते हैं। दोस्तों, क्या होता है कि जब हम साड़ियों को तही लगाते हैं, तही लगाने के बाद हम इसे रखते हैं तो रखने में बहुत ज़्यादा झंझट होती है, यानी कि कहीं भी रख दो तो वो जगह भी बहुत ज़्यादा घेर लेता है और उसके बाद अलमारी में इतनी जगह नहीं रहती है कि एक एक साड़ी को फैला कर रखा जाए। हैंगर में भी लगाने पर भी दिक्कत ही होती है, हैंगर में लगाने पर बहुत स्पेस लेता है। आज हम आपको बताएंगे कि एक चूड़ी में और एक पुराने शर्ट में बिना अलमारी के आप साड़ियों को कैसे रख सकते हैं। आपकी साड़ियाँ एकदम सेफ रहेंगी, साड़ियाँ आपकी बिल्कुल भी गंदी नहीं होंगी। बस केवल एक शर्ट का यूज करना है और एक चूड़ी का। तो चलिए हम ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए वीडियो की शुरुआत करते हैं। दोस्तों, साड़ियों को कुछ हम इस तरीके से फोल्ड करते हैं। ये देखिए कुछ इस तरीके से फोल्ड करने के बाद हम करते क्या हैं, हैंगर में इसे लगाते हैं। ये देखिए दोस्तों, कुछ इस तरीके से हम हैंगर में लगा देते हैं। और होता क्या है कि साड़ी अलग हैंगर में लगा दें और ब्लाउज पेटीकोट अलग रख दें तो हमें बहुत ज़्यादा ढूंढना पड़ता है, बहुत ही दिक्कत होती है। तो ढूंढना ना पड़े इसके लिए आपको क्या करना है, पेटीकोट को भी इसी में लगा देना है इसके ऊपर से। ये देखिए कुछ इस तरीके से, ये देखिए कुछ इस तरीके से आपको लगा देना है। और उसके बाद ब्लाउज का क्या करना है, ब्लाउज को कुछ इस तरीके से आपको इसी में पहना देना है, ऐसे करके इधर से, और उसके बाद नीचे का बटन बंद कर देना है। इससे हो गए कि साड़ी, ब्लाउज, पेटीकोट सभी चीज़ें एक जगह पर फिक्स रहेंगी, आपको ढूंढना नहीं पड़ेगा। ये देखिए दोस्तों, हो गया तैयार, एक जगह पर फिक्स हो गया आपका साड़ी, ब्लाउज, पेटीकोट। इसी तरीके से बाकी साड़ियों को भी हम हैंगर में लगा लेंगे। जो भी साड़ियाँ हमें रखनी होंगी उसे हम इस तरीके से हैंगर में लगा लेंगे। और उसके बाद आज हम आपको टिप्स बताएंगे। इस टिप्स को अगर आप फॉलो करेंगे तो आप एक शर्ट में सभी साड़ियों को इकट्ठा करके रख पाएंगे। तो चलिए हम देखते हैं कि टिप्स में हमें क्या करना होगा, कैसे करना होगा। तो सबसे पहले हमें साड़ियों को कुछ इस तरीके से हैंगर में लगा लेना होगा। आप अगर ब्लाउज को उस तरीके से नहीं पहनाना चाहते हैं तो ये ऐसे उल्टा करके फोल्ड कर लीजिए और उसके बाद इसी हैंगर में ऐसे डाल दीजिए। ये भी ब्लाउज आपका गुम नहीं होगा, एक जगह फिक्स रहेगा। ये देखिए दोस्तों, हमने तीन साड़ियों को एक जगह पर फिक्स कर दिया। अब हम क्या करेंगे, हमें चाहिए होगी चूड़ी। चूड़ी कुछ इस तरीके की चाहिए होगी, मेंटल वाली चूड़ी होगी तो ज़्यादा सही होगी, क्योंकि जो कांच की चूड़ी होगी वो बहुत ही जल्दी फूट जाएगी, टूट जाएगी। मेंटल वाली चूड़ी लोहे की बनी होती है, ये जल्दी से टूटती नहीं है।
अब हमें क्या करना है, हैंगर में कुछ इस तरीके से पहना देना है और उसके बाद दूसरे हैंगर में भी चूड़ी को कुछ इस तरीके से पहना देना है और फिर आपको इस चूड़ी में ऐसे हैंगर को फंसा देना है। सेम इसी तरीके से इसमें भी करना है। अगर आप और साड़ियाँ रखना चाहती हैं तो और चूड़ियों को भी इस तरीके से फंसा सकते हैं। ये देखिए दोस्तों, अब आप इसे किसी कील में टांग दीजिए। हम अभी आपको टांग करके दिखा रहे हैं। ये देखिए दोस्तों, कुछ इस तरीके से किसी भी कील में आप टांग दीजिए और उसके बाद आप ले लीजिए एक पुराना शर्ट। आप कोई पुराना शर्ट ले लीजिए और उसके बाद आपको क्या करना है, इसी हैंगर में कुछ इस तरीके से शर्ट को पहना देना है और उसके बाद बटन को बंद कर देना है। सारे बटन को बंद कर देंगे। अभी सारे बटन को बंद कर देना है, फिर आपको दिखाते हैं। ये देखिए दोस्तों, हमारा प्यारा सा साड़ी के लिए ऑर्गेनाइजर बन कर के तैयार हो गया। पुराना शर्ट भी यूज हो जाएगा और आपकी साड़ियाँ भी सेफ रहेंगी, वो भी बिना अलमारी के। बस केवल एक चूड़ी लेनी है और एक पुराना शर्ट। I hope कि आपको यह टिप्स पसंद आया होगा। टिप्स पसंद आया हो तो एक लाइक ज़रूर करें। दोस्तों, टिप्स थोड़ा सा भी पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, जिससे इस चैनल की अच्छी अच्छी वीडियो की नोटिफिकेशन आप सभी लोगों तक पहुंचती रहे। तो आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए good bye and take care, bye bye. Please दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, मेरे इस चैनल को भी मोनेटाइज कराइए। आप सभी लोगों की सपोर्ट की ज़रूरत है। प्लीज़ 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 हम आपसे बार बार रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि सपोर्ट ज़रूर कीजिए। धन्यवाद दोस्तों।